जब उरी की घटना घटी और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया जलाया गया उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था और मेरे भीतर एक आकोस था मैं बेचेन हो गया था मैं केरल गया था मैंने केरल में पब्लिक मिटिंग में इसका जिकर भी कर दिया कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था लेकिन है मैं एक लोग तंत्री की ववस्ता का प्रदनी दिये हूँ और मेरा व्यक्तिकरत गुसा मेरा व्यक्तिकरत आकर्ष मध्य व्यक्तिकरत बेची नहीं इस पर व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए मैं संतुलनत समझता हूं लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगातार चर्चाए की लेकिन मैंने अनुभव किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग जादा लगी हुई है वे किसी भी हालत में इस परिस्टिति में देश के जवानों के मौरल के लिए भी उनको न्याय दिलाना चाहते हैं तो मैंने से कहा का आप पुरा डिजाइन करके लाईए मेरे पास क्या है क्या है और मैंने कहा आप चीतना भी कर सकते हैं करिए अब सोचने में कमी मत करना फिर बैठके ताय करेंगे कितना कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे मैंने उनको खुली छूट दी उन्हों पर प्लान किया वो लेके आए मेरे पास दो बार हमको डेट बदलनी पड़ी इस आपरेशन की क्योंकि मैं फूल सेकुरिटी चाहता था अखिर कर आपरेशन ताय हुआ मैं जानता हूं कि यह बहुत बड़ा रिक्स था और रिस्क मुझे राजनी थी फाइदय और नुक्षान वारा रिस्क में कभी सोथता नहीं हूँ मेरे जवान उनका कोई नुक्षान नहीं हो रहा है क्योंकि वो हमारे शब्द पर जिंदगी लगाने के लिए निकल पड़े है तो उसके लिए जो कुछ साधनों की जरूत थी उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए तक कि कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा यह तह किया कि उ स्पेशल तरीके से की गई और वो भी सिक्रेट से मैंटेट करने तो स्पेशल ट्रेनिंग की गई उसमें भुभाग महां की अट्चने उसको भी देखा रहा है क्या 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 रुकावटे आ सकती इमेजिनेशन करना उसकी वी चिंता की गई और मैं इन चीजों को मेरे मिल रहा था फिर हम जब बैटे तो हमने देने किया अब सो एंसो डेट हम करेंगे को कौन कहां रहेगा उसका में टीम के लोग वह भी ताई किया और ताई यह किया कि सुर्योदय कि कि पहले हमारे लोग बापिस आ जाने चाहिए और मैंने इस पर स्टादिश दिया था कि नहीं तो छोड़ देना लेकिन सुर्योदय के पहले बापिस आना है हम इस मोह में पढ़ जाएं और फिर लंबा खीचले इसा नहीं जो भी करना है तो लेकिन मैं मेरे जवानों को मनने नहीं दूँगा यह मेरा पहला उनको वैल एक्विप किया गया था वैल ट्रेंड किया गया और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था कि बताओ वेसना बड़ा इसकी काम है तो चांट करके लोग निकाले थे इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भी गया था देश में भी आक्रोष था मैं लाइव कॉंटेक में था चीजे था लेकिन सुबह जानकारी आना बंद हो गया सुर्यदय होते तक मैं फिर बेचन होने लगा हूँ मैं मन में होता था कि क्या हुआ भई गंटे पर से कुछ ख़बर नहीं आ रही है पढ़ना तो लगातार आ रही थी दिख ले हैं पहले टुकड़ी यह दूसरी टुकड़ी यह जैसा है लेकिन सुर्यदय होने के बाद भ अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उधर कॉम्मिनिकेट करूं कहीं और तकलीव हो जाए तो काफी यहने करीब करीब सुर्यदय के भी एक घंटे के बात वह समय मेरे बहुत कठीन था बहुत मुश्किल था कि मैं जिन्दा लोटने के खाबर सुनने के लिए में बढ़ा रात महां कितना नुक्षान हुआ वह बात का विश्य है लेकिन मेरा जवान जिन्दा लोटने मेरी पहली प्रात भीकता थी फिर एक खबर आई करीब घंटे भर के बाद कि अब वापिस हमारी सिमा में पहुंचे नहीं है लेकिन हमारी दो-तीन टुकडियां सेफ जोन में आ गई है लेकिन चलने निकलते और कोहीं रेंगते हुई निकलते तो समय लगेगा लेकिन अब हमारा सेफ जोन है इसलिए का फिर भी आखिरी व्यक्ति के पहुंचने तक मुझे खबर चाहिए लेकिन वो हम करीब सूर्य दे के बाद दो घंटे तक वापिस आने का करम चला और आखिरी व्यक्ति आ गया तो फिर हमने केमिनेट कमिटे ऑन सेकूरिटी की मिटिंग बलाई और उनको मिडिया ने आर्मी के लोगों ने आकर किसारा ब्रीट किया उसके बाद पाकिस्तान को बताना ये कामिनेट कमिटे ने सेकूरिटे रताय किया और पहले पाकिस्तान को सुचना कर और बो ऐसा ऐसा हुआ है और बीडिया को पता ला तो पाकिस्दान के लोग टेलीफ़न पर आते नहीं थे मिडिया को 11 बजे बुला लिया था मिडिया भी परेशान था कि ये क्या बात है बोलते नहीं कुछ बात करीब साड़े गारा पौने बारा बजे हुई तो बारा बजे फिर प्रेस को सारा देश को बताया तो मेरे लिए ये पल भाव थी एक प्रकार से एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पुरी तरह खुद इन्वाल था तो बारी नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से आपरेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना की शक्ति का मुझे एक नया परिचे हुआ जी हमारी सेना में ये जो सामर्थ है अध्भूत है जी और मैं तो सर जुगा कर उनको नमन करता हूँ कि इतनी बारी के से इतनी परफेक्ट ले उन्होंने प्लान किया और इसलिए गर्व होता है हमारी सेना पर